योग पूरुष विवेकानन्द की दी गई सीख और प्रेरणा वाकई किसी भी इंसान को न सिर्फ सफल बलकि राष्ट भक्त बना सकती है युवा वस्था में ही वो इतना कुछ कह गए और कर गए कि इतिहास वर्तमान और भविश से उन्हें प्रणाम करता रहेगा जानियें वो खास दस बाते जो विवेकानन्द ने कही थी और जिनका पालन वो भी करते थे खुद को कमजोर समझना सबसे बड़ा पाप है जितना बड़ा संघर्ष होगा जित उतने ही शांदार होगी जब तक आप खुद पर विश्वास नहीं करते तब तक आप भगवान पर विश्वास नहीं कर सकते एक समय में एक काम करो और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा उसमें डाल दो और बाकी सब कुछ भोल जाओ जब तक जीना तब तक सीखना अनुभव ही जगत में सर्वस्रेष्ट सिक्षक है जीवन में ज्यादा रिष्टे होना जरूरी नहीं है पर जो रिष्टे हैं उनमें जीवन होना जरूरी है दिल और दिमाग में जब लडाई हो तो दिल की सुनो किसी दिन जब आपके सामने कोई समस्या ना आए आप सुनिशित हो सकते हैं कि आप गलत मार्ग पर चल रहे हैं पहले हर अच्छी बात का मजाग बनता है फिर विरोध होता है और फिर उसी स्विकार लिया जाता है उठो जागो और तब तक रूखो नहीं जब तक कि तुम अपना लक्ष प्राप नहीं कर लेते अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, कमेंट और सेर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल रिसी चिंतन को सब्सक्राइब भी कर लें साथ ही बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेसं मिलती रहें धन्यवार